हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SOL Solutions. मैं चंदन कुमार हाजिर हूं आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो कि सेमेस्टर नंबर फोर्थ के स्टूडेंट्स हैं और वो school of open learning, NCWEB या फिर दिल्ली यूनिवर्सिटी के रेगुलर कॉलेज में पढ़ते हैं। जैसा कि आप सभी की डिमांड आ रही थी, आप सभी के नोटिफिकेशंस आ चुके हैं कि भाई आप सभी के ऑफलाइन एग्ज़ाम होंगे, तो आप सभी की डिमांड आ रही थी कि सर फोर्थ सेमेस्टर की भी वीडियो बना दीजिए, क्योंकि अगर हमारे ऑफलाइन एग्ज़ाम हुए तो हम अपने एग्ज़ाम किस तरीके से देंगे। सो गाइस, आप सभी की ऑन डिमांड पर आज की नई वीडियो लेकर हम हाजिर हैं। ये आज पहली क्लास है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो कि बीए प्रोग्राम के फोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं और वो ऐसे स्टूडेंट्स भी जो ऑनर्स के भी हैं और उन्हें अपने सेमेस्टर के एग्ज़ाम में ही सेम इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ना है, क्योंकि आप सभी को पता है कि बीए प्रोग्राम के ही कुछ सब्जेक्ट सिमिलरली आप सभी के ऑनर्स के स्टूडेंट्स के लिए भी रेलेवेंट है, सेम सिलेबस है, सेम टॉपिक है, सेम चीज़ें हैं, तो आप सब ऑनर्स वाले स्टूडेंट्स भी आज की इस नई वीडियो का पूरा का पूरा लाभ ले सकते हैं। तो चलिए गाइस, ज़्यादा देर ना करते हुए आज की अपनी इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। ये आपकी पोल साइंस यानी राजनीतिक विज्ञान का सेमेस्टर नंबर फोर है और जैसा कि आपने वीडियो का थंबनेल देखा, जिसमें हमने आप लोगों को आज इस पहली क्लास में ना केवल एक सिलेबस को समझाया है, बल्कि हमने एक टॉपिक यथार्थवाद को भी अच्छे तरीके से आप लोगों को इंट्रोड्यूस कराने की कोशिश करी है, क्योंकि एक एक यूनिट इसकी बहुत बहुत बड़ी है और आपके एग्जाम में अगर आ जाएगी तो आपको कुछ इस तरीके से ही लिखना है जैसा हमने आप लोगों को बताया है। तो भाई इसके अंदर टोटल अगर मैं यूनिट्स की बात करूं तो टोटल तीन यूनिट है। ये आप अपने सिलेबस को देखिए, आपके सिलेबस में कौन-कौन से चैप्टर है, पहले कौन-कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं, पहले हम उसके बारे में बात करेंगे और इसके बाद में हम धीरे-धीरे आप सभी के लिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट यूनिट है जो बार-बार ही आपके एग्जाम में आते हैं, मैं उनके बारे में भी बात करने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये अध्ययन सामग्री है हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए, इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स भी इसको अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। यहाँ पर यूनिट नंबर जो एक से तीन है, हमने ये आप लोगों को बताया है। यूनिट नंबर एक में आपके कौन-कौन से चैप्टर आ रहे हैं, तो इसमें चार पार्ट्स में आपका ये डिवाइड है। सबसे पहले आपका आदर्शवाद बनाम यथार्थवाद यानी रियलिज्म वर्सेस आइडियलिज्म, ये दोनों के बारे में आपको पढ़ना है। दूसरा आपको पढ़ना है उदारवाद से नव उदारवाद तक का सफ़र, यानी उदारवाद से नव उदारवाद तक की क्या विशेषता रही है, क्या क्या बातें इसमें बदलाव आई है, उदारवाद में क्या बातें थी और नव उदारवाद किन बातों का समर्थन करता है या उदारवाद की किन कमियों को नव उदारवादियों ने एक्सप्लेन किया है। इसके बाद में संरचनात्मक दृष्टि से हमें दो क्वेश्चन पढ़ने हैं। पहला, विश्व में जो एक तो वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी है एम्यूल वैलरस्टीन की, और दूसरा है आपका निर्भरता का सिद्धांत। निर्भरता का जो सिद्धांत है ये भी दो तरीके का है। एक आप लोगों का आंद्रे गुंडर फ्रैंक यानी ए गुंडर फ्रैंक लिखा होता है, और कई बार आप लोग देखोगे प्राचीरता का सिद्धांत भी आपके एग्जाम में लिखा हुआ आता है। तो हमें ये दो चीज़ इसमें पढ़नी है। इसके बाद में अगर आप देखेंगे नारीवाद दृष्टिकोण, नारीवादी जो दृष्टिकोण है इसके अंदर जे एन टिगनर के विचार, ये बड़ी ही फेमिनिस्ट है जो कि जे एन टिगनर है। इंटरनेशनल लेवल पे इन्होंने किस तरीके से महिलाओं की बात उठाई है इसके बारे में हम पढ़ेंगे, इसके बारे में हम अच्छी तरीके से समझेंगे। हम आते हैं यूनिट नंबर सेकंड पे। यूनिट नंबर सेकंड जो है इसके अंदर सेकंड वर्ल्ड वॉर इसके बारे में पढ़ना है और आपको शीत युद्ध के बारे में पढ़ना है। तो सेकंड वर्ल्ड वॉर के क्या कारण थे, सेकंड वर्ल्ड वॉर के क्या परिणाम निकले, आपको ये पढ़ना है। अगली चीज़ आप लोगों को ये पढ़ना है कि भाई शीत युद्ध क्या है और शीत युद्ध के क्या परिणाम थे। इसके बाद में हमें आगे ये पढ़ना है कि भाई शीत युद्ध के विभिन्न चरण। तो शीत युद्ध के विभिन्न चरण अलग-अलग बुक्स में आप अलग-अलग चरणों के बारे में पढ़ते हैं। जैसे मोटे तौर पे अगर हम देखें तो शीत युद्ध को पांच चरणों में विभाजित किया जाता है। प्रथम चरण, द्वितीय चरण, तृतीय चरण, चतुर्थ चरण और पंचम चरण। जो प्रथम चरण है उसमें शीत युद्ध शुरू होता है। दूसरा जो दौर है उसे तीव्रीकरण का दौर कहते हैं। तीसरा जो है वो तनाव शैथिल्य, जो आपकी, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये तीसरा चरण है। इसके बाद में चौथा चरण आएगा। चौथा चरण कब आएगा? जब अफगानिस्तान में अमेरिका की, अ, अमेरिका की जो सेना होती है उसके विरुद्ध में सोवियत संघ का हस्तक्षेप होता है। यानी अफगानिस्तान में जैसे सोवियत संघ का हस्तक्षेप होगा तो आप इसके अंदर फोर्थ चरण में घुस जाएंगे और फोर्थ चरण के बारे में पढ़ेंगे। और इसके बाद में आगे चल के शीत युद्ध की समाप्ति, यानी शीत युद्ध की समाप्ति के क्या कारण थे, और फिर हम अंत में सोवियत संघ के पतन, शीत युद्ध के प्रभाव के बारे में भी बात करेंगे। इसके बाद में शीत युद्ध के बाद में कुछ उभरती हुई महाशक्तियाँ, इसके बारे में भी आप लोगों को पढ़ना है, जिसमें तीन देश आप लोगों को मेनली पढ़ने हैं। वैसे है तो भारत भी, ये देखो अगर आप देखेंगे शीत युद्ध के बाद उभरे सत्ता के वैकल्पिक केंद्र, ये कह सकते हैं हम यूरोपियन संघ, रशिया, जापान और इसके बाद में भारत। भारत भी कैसे एक महाशक्ति है इसके बारे में भी आप लोगों को पढ़ना है। हालांकि काफ़ी वीडियोस हमने आप लोगों के लिए ऑलरेडी जो पहले ऑनर्स के या फिर ऐसे स्टूडेंट्स थे जो कि, अ, इंटरनेशनल रिलेशन के ही थे, लेकिन बट उन स्टूडेंट्स को ये था कि भाई एनुअल मोड के स्टूडेंट्स थे तो उन लोगों के लिए हमने बनाई थी, तो आप लोग भी उनसे पढ़ सकते हैं। बाकी एक एक टॉपिक नया सिलेबस है, नए सिरे से आप लोगों को फुली नोट्स में एक्सप्लेन किया जाएगा, आपको पढ़ाया जाएगा।
आप लोग अच्छे तरीके से स्टूडेंट्स, जो आपकी लास्ट यूनिट है जिसका नाम अगर आप देखेंगे भारत की विदेश नीति से, यानी लास्ट यूनिट ऐसी है जिसमें सिर्फ इंडिया के बारे में आप लोगों को पढ़ना है।
सो इसको समझ सकते।
इसके अंदर आप भारत की विदेश नीति के प्रमुख सिद्धांतों के बारे में पढ़ेंगे और भारतीय विदेश नीति के उद्देश्यों के बारे में पढ़ेंगे। हर एक यूनिट से अगर आप देखेंगे तो तीन से चार क्वेश्चन आप लोगों को ऐसे ही दिख रहे हैं, और सिर्फ तीन से चार क्वेश्चन नहीं, इनकी आलोचनाओं के क्वेश्चन अलग आ जाते हैं। तो भाई सिलेबस बहुत ज़्यादा है, आप लोग अपने एग्जाम्स की जो तैयारी है वो बिल्कुल ही अच्छे तरीके से स्टार्ट कर दें। अगली चीज़ अगर हम देखें, अगला जो यूनिट नंबर थर्ड में ही आपका बी पार्ट है, इसमें भारत और गुटनिरपेक्षता नीति की जो है, गुटनिरपेक्षता का जो है आंदोलन है, आपको इसके बारे में पढ़ना है। और लास्टली आप लोगों को क्या पढ़ना है, भारत एक उभरती हुई महाशक्ति किस प्रकार से है, हमें इसके बारे में भी यहाँ पर वर्णन करना है। तो नाउ अगर आप देखें तो काफ़ी ज़्यादा सिलेबस है। अगर मैं बात करूँ भारत की उभरती हुई एक महाशक्ति कैसे है, या इसकी आलोचना भी आ जाती है, गुटनिरपेक्षता की नीति की रेलेवेंट आपसे आपसे इसकी प्रासंगिकता पूछ लेता है कई बारी। तो बहुत सारा सिलेबस है, अलग-अलग चीज़ है। और अगर आप देखें तो आपके लिए जो सिलेबस है वो सबसे अच्छी तरीके से ये है कि आपकी अध्ययन सामग्री में स्टार्टिंग में ही आप लोगों को क्या-क्या पढ़ना है आप लोगों को ये बताया गया है। और अगर आप इसको और भी अच्छे तरीके से पढ़ना चाहते हैं तो इसके अंदर बता बाकी बताया गया है। बाकी हम आप लोगों के लिए जो भी वीडियो लेकर आएंगे उसके अंदर बताएंगे। चलिए आज हम सबसे जो फर्स्ट यूनिट है आप लोगों की, जो इकाई नंबर वन आदर्शवाद बनाम यथार्थवाद। तो आप लोगों को आदर्शवाद पहले हम अलग पढ़ाएंगे, यथार्थवाद अलग पढ़ाएंगे, अच्छे तरीके से समझाएंगे, और इसके बाद में दोनों के ऊपर क्वेश्चन कैसे बनेंगे कैसे नहीं बनेंगे इसके बारे में भी हम बात करेंगे। अगर बुक की वेटेज की बात करूं तो आप देख सकते हो यहाँ पर अपनी बुक को कि 132 पेजेस हैं, इसके अंदर 132 पेजेस हैं, तो सिलेबस आप लोगों का कम नहीं है। और यहाँ पर जब आप अपने नोट्स क्रिएट करेंगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा। चलिए गाइस, ज़्यादा देर ना करते हुए आज अपनी इस वीडियो में हम यथार्थवाद है इसको अच्छी तरीके से समझ लेते हैं विथ नोट्स के साथ। सो स्टूडेंट्स चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये आप लोगों के लिए पहला नोट्स है और ये क्लास का पहला ही वीडियो है। इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। तो नाउ यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यथार्थवाद, यथार्थवाद को इंग्लिश में हम realism कहते हैं। realism जैसा कि आप सभी को पता है, आपकी बुक का नाम अभी हमने स्टार्टिंग में ही बताया, इंटरनेशनल रिलेशन यानी अंतर्राष्ट्रीय संबंध। तो यथार्थवाद क्या है कि एक विचारधारा है। यथार्थवाद क्या है, एक दृष्टिकोण है जो कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को समझने में हमारी मदद करता है। यानी यथार्थवाद क्या है, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के क्षेत्रों में एक अंतर्राष्ट्रीय संबंध को समझने में मदद करता है। यथार्थवाद को कुछ डिफरेंट डिफरेंट नेम से भी जानते हैं, जैसे आपको पता है कि भाई इंग्लिश में realism कहते हैं, वैसे ही यथार्थवाद को राजनीतिक यथार्थवाद या फिर क्लासिकल यथार्थवाद भी कहा जाता है। इसे अगर हम बात करें तो रियल पॉलिटिक भी कहा जाता है। तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पर आप लोग यही समझिए, क्योंकि आपके एग्जाम में घुमा घुमा के क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर आपके एग्जाम में ये पूछा जा रहा है कि भाई राजनीतिक यथार्थवाद क्या है तो आप समझ जाएंगे कि नॉर्मल यथार्थवाद आपसे पूछा जा रहा है। अगर आपसे ये लिखा है कि भाई रियल पॉलिटिक क्या है तो भी आप समझ जाएंगे कि आपसे यथार्थवाद ही पूछा जा रहा है। और यथार्थवाद जो है आज ये क्या है, सर्वप्रमुख या फिर हम कह सकते हैं एक प्रमुख विचारधारा के रूप में यथार्थवाद को हम जानते हैं। यथार्थवाद जो है एक प्रमुख विचारधारा है। अब यथार्थवाद की उत्पत्ति कैसे हुई, क्या होता है यथार्थवाद, अब ये भी आप लोगों को समझ जाना है। सबसे पहली बात आपको ध्यान रखना है कि यथार्थवाद है क्या। ये अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को समझने में एक महत्वपूर्ण दृष्टिकोण है। इसे अलग-अलग नामों से जाना जाता है, जैसे राजनीतिक यथार्थवाद, रियल पॉलिटिक्स या फिर क्लासिकल यथार्थवाद भी या क्लासिकल realism भी इसको कहा जाता है। अब इसकी उत्पत्ति यानी जो realism यानी यथार्थवाद है, इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई, तो आप देखेंगे सन जीरो से भी पहले, आप सबने हिस्ट्री पढ़ रखी होगी, सन जीरो से जो पहले का काल होता है उसे ईसा पूर्व बोलते हैं। तो आप लोगों को ये याद रखना है कि इसकी उत्पत्ति थ्यूसीडाइडस, एक विद्वान है थ्यूसीडाइडस, उन्होंने एक बुक लिखी थी और उस बुक के अंदर उन्होंने क्या किया, पेलोपोनेशिया ये युद्ध का नाम है, इस युद्ध का इन्होंने वर्णन किया अपनी बुक के अंदर। और इस युग, इस बुक के अंदर ही, इस युग के अंदर ही इन्होंने क्या किया था, यथार्थवाद को सबसे पहले एक्सप्लेन किया था। तो आप लोगों को ये भी याद रखना है कि realism यानी यथार्थवाद, इसको सबसे पहले किसने एक्सप्लेन किया, तो थ्यूसीडाइडस ने। थ्यूसीडाइडस ने कब किया, तो भाई 431 ईसा पूर्व में, यानी सन जीरो से भी 431 ईसा पूर्व में। और इन्होंने एक बुक लिखी थी, उस बुक के अंदर ही इन्होंने क्या किया था भाई, इस युद्ध का वर्णन किया और इस युद्ध का नाम क्या था, पेलोपोनेशिया, ये युद्ध का नाम था। इस युद्ध, इसके अलावा दूसरे हमारे विचारक हैं जिस, जो कि चाइना के थे, कौन, जिनका नाम था सन ज़ा। सन ज़ा, इन्होंने एक बुक लिखी थी जिसका नाम था the art of war, यानी युद्ध एक कला, युद्ध की कला। इन्होंने एक बुक लिखी थी। इस बुक में भी इन्होंने यथार्थवाद यानी क्लासिकल यथार्थवाद, प्राचीन यथार्थवाद का चित्रण किया है। प्राचीन यथार्थवाद के बारे में इन्होंने हमें बताया है। अगर हम बात करें आगे, परंतु अंतर्राष्ट्रीय परिवेश में प्रमुख उपागम के रूप में यथार्थवाद 20वीं शताब्दी में उत्पन्न हुआ। आप लोगों को ध्यान रखना है, यथार्थवाद जो है ये पॉपुलर प्राचीन काल से ही है, यानी प्राचीन काल से ही अलग-अलग विद्वान जो हैं इस पे विचार देते आए हैं। जैसे आपको जब हम और डीप से बताएंगे इसको, क्योंकि अभी तो इंट्रो ही हो रहा है आपका, तो हम आपको बताएंगे कि भाई जैसे और विद्वानों ने भी इसको कैसे एक्सप्लेन किया है, तब आप देखेंगे कि भाई विद्वानों ने इस पे विचार तो दिए हैं, परंतु जो ये यथार्थवादी विचारधारा है ये पॉपुलर कब हुई, 20वीं शताब्दी में। 20वीं शताब्दी में कब, दूसरे विश्व युद्ध के बाद में ये ज़्यादा पॉपुलर हुई। और आपको ये ध्यान रखना है कि जैसा कि आपकी पहली यूनिट का नाम ही है आदर्शवाद बनाम आदर, आइडलिज्म वर्सेस realism, आदर्शवाद बनाम यथार्थवाद, तो ये यथार्थवाद के अगेंस्ट में आई थी।
अगेंस्ट का मतलब उसके विरुद्ध में आई हुई ये प्रक्रिया है। अब यहाँ पर कुछ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आप लोगों को याद रखना है, इसलिए हमने आप लोगों के लिए आईएमपी भी लिख दिया है। ये वे सभी देश जिनके हित समान होते हैं, वे सभी देश जिनके हित समान होते हैं वो भाई कभी भी आपस में युद्ध नहीं करते, ये यथार्थवादी सोच का मानना था। ठीक है, जिनके समान हित होते हैं वो कभी भी जो है वो आपस में युद्ध नहीं करते। ये किसका कहना था? आइडियलिज्म का कहना था। वुड्रो विल्सन, जिसे आइडियलिज्म का जनक भी कहा जाता है, उन्होंने ये बात कही थी। और इन्होंने यथार्थवादी विचारधारा ने क्या किया, यथार्थवादी विचारधारा ने आइडियलिज्म को पूरी तरीके से धराशायी कर दिया। और उन्होंने बताया कि भैया जिनके भी एक समान उद्देश्य होते हैं, जिनके एक समान हित होते हैं, वो कभी आपस में लड़ते नहीं। पर यथार्थवादी विचारधारा ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर में ये दिखाया कि एक देशी जिन देशों की विचारधारा है वो एक दूसरे से लड़े, वो एक दूसरे के अगेंस्ट में लड़े। जैसे आप देखेंगे सोवियत संघ में तानाशाही व्यवस्था थी और साथ ही साथ जर्मन में भी, जर्मनी इटली में भी तानाशाही व्यवस्था थी, लेकिन फिर भी वो एक दूसरे से अगेंस्ट में लड़े। दूसरी बात, ये विचारधारा सेकेंड वर्ल्ड वॉर ने इस बात को, सेकेंड वर्ल्ड वॉर ने इस बात को ध्वस्त कर दिया था, जो ऊपर हमने आपको बात बताई कि सभी देश जो है वो एक साथ मिलकर रहते हैं जिनके एक समान हित होते हैं। ठीक है, क्योंकि इनका ये भी कहना था, आप पॉइंट को अच्छे से समझेंगे, ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर ने इस विचारधारा को ध्वस्त कर दिया बजाय इसके कि विश्व किस प्रकार का होना चाहिए। अब आप लोग यहाँ पर समझिए, देखिए यथार्थवाद और आइडियलिज्म जो है दोनों एक दूसरे से अगेंस्ट में है। तो यथार्थवाद पता है क्या कहता है? यथार्थवाद ये कहता है कि भाई विश्व असलियत में जैसा है आप उसको उसकी वास्तविकता से देखिए, लेकिन जो आइडियलिज्म है वो कहता है वो ऐसा नहीं है। वो कहता है कि युद्ध जो है वो नहीं होने चाहिए। लेकिन यथार्थवाद के अंदर अगर हम देखें तो यथार्थवाद कहता है कि मनुष्य एक कैसा प्राणी है, एक राजनीतिक प्राणी है, और मनुष्य चाहता है कि दूसरी दुनिया पर मैं राज करूं, और इस वजह से मनुष्य जो है अपने स्वार्थों को पूरा करने के लिए कई बार युद्ध करता है। तो युद्ध होना स्वाभाविक है। और वहीं आइडियलिज्म कहता है कि युद्ध से कैसे बचा जा सकता है, युद्ध से कैसे दूर भागा जा सकता है, हमें इस बात पर ध्यान देना चाहिए। तो भाई यथार्थवादियों ने इस बात पर ही बल दिया था कि भाई अंतर्राष्ट्रीय राजनीति विज्ञान है, जिस रूप में आज है हमें उसी रूप में वास्तविकता में देखना चाहिए। आदर्शवाद इस बात की खोज में थे कि भाई युद्ध के क्या कारण थे। देखो मैं बताता हूँ आपको, जो ये यथार्थवाद है ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद काफ़ी ज़्यादा फेमस हुआ, लेकिन जो ये आदर्शवाद था ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद फेमस हुआ था। अब आपको पता होगा फर्स्ट वर्ल्ड वॉर 1914 से लेकर 1918 तक रहा, और जो सेकंड वर्ल्ड वॉर है वो उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 तक रहा। तो भाई दोनों अलग-अलग टाइम पे पॉपुलर हुई। जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुआ तो भाई जो आदर्शवादी लोग थे वो इस बात पे खोज में लग गए कि युद्ध के क्या कारण थे और किस तरीके से युद्ध से स्थायी रूप से छुटकारा पाया जा सकता है, कैसे स्थायी शांति संभव हो सकती है। ये इनका यही कहना था।
लेकिन ठीक इसके विपरीत जो यथार्थवादी लोग थे उनका यह मानना था कि भाई युद्ध होना स्वाभाविक सी बात है, क्योंकि मानव का जो स्वभाव है वही दोषपूर्ण है। मानव हमेशा शक्ति को अर्जित करना चाहता है और आदर्शवाद इस बात पर बल देते हैं कि भाई अंतर्राष्ट्रीय संबंध का संचालन नैतिक संस्थाओं के द्वारा होना चाहिए। जैसे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुआ तो भाई आदर्शवादी इस बात की तलाश में लग गए कि भाई कैसे हम युद्धों को रोक सकते हैं, कैसे युद्ध से स्थायी रूप से छुटकारा पाया जाता है। तो उन्होंने देखा कि भाई फर्स्ट वर्ल्ड वॉर इसलिए हुआ क्योंकि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को रोकने के लिए कोई ऐसी संस्था नहीं थी जो युद्ध को रोक सके, और इसी वजह से आगे से चल के यूएन यानी राष्ट्र संघ का निर्माण किया गया 1920 के लगभग में। और 1920 के लगभग में जब राष्ट्र संघ का निर्माण किया गया तो आप एक चीज़ देखेंगे तो उनको आदर्शवादियों को ऐसा लगा कि भाई शायद हम इसके ज़रिए, हम अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं के ज़रिए हम क्या कर सकते हैं कि भाई युद्धों को रोक सकते हैं और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में नैतिकता का संचालन होता है और नैतिकता के आधार पर ही संचालन अंतर्राष्ट्रीय नियम मानने चाहिए। परंतु यथार्थवाद इनसे अगेंस्ट में, अब यथार्थवाद कहते हैं कि मनुष्य किसी नैतिक नियम को नहीं मानता। मनुष्य कहता है कि भैया उसे शक्तिशाली बनना है, देश चाहते हैं उसे शक्तिशाली बनना है, इसके लिए एक देश साम दाम दंड भेद हर एक नीति को वो चलाते हैं, हर एक नीति को वो अपनाते हैं। वही यथार्थवाद के यथार्थवाद के बारे में एक्सप्लेन भी करते हैं और यथार्थवाद के बारे में इसी प्रकार की अवधारणा प्रस्तुत करते हैं। वो कहते हैं कि मनुष्य का जो व्यवहार है वही दोषपूर्ण है, मनुष्य एक राजनीतिक प्राणी है और हर एक देश, हर एक व्यक्ति सिर्फ अपने हितों के बारे में, अपने राष्ट्रीय हित के बारे में सोचता है, इसीलिए युद्ध होना स्वाभाविक सी बात है। आपको यथार्थवाद के बारे में एक चीज़ ये भी याद रखना है कि यथार्थवादी राज्य को यानी विश्व राजनीति में एक महत्वपूर्ण अभिकर्ता मानते हैं। उनका कहना है राज्य जो है वो एक मेन एक्टर होता है जो कि क्या करता है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका को बनाए रखता है। इसके अलावा संप्रभुता द्वारा राज्य में स्वायत्तता कायम की जाती है और स्वयंप्रभु जो राज्य वही होगा जो खुद शक्तिशाली होगा। इसीलिए देश क्या करते हैं, अपने आप को अधिक से अधिक शक्तिशाली बनाए रखते हैं और एक शक्तिशाली देश ही अपने आप के अस्तित्व को बनाए रख सकता है। राष्ट्रवाद और आधुनिक राष्ट्रीय राज्यों के उदय के साथ में राज्य सुसंगठित राजनीतिक समुदाय बना पाए। यानी अगर हम देखें पहले की तुलना में अब, तो पहले इतने अच्छे संगठन नहीं हुआ करते थे। अगर दो देशों के बीच में कोई विवाद था तो वो पहले के विवादों को नहीं सुलझा पाते थे, परंतु आज आधुनिक राज्य इतने शक्तिशाली हो गए हैं कि वो आधुनिक राज्य क्या करते हैं, देश के समुदाय को सुरक्षा प्रदान कर पाते हैं। एक चीज़ आप लोगों को और यह याद रखना है, जितने भी जो यथार्थवादी विद्वान है, उनका क्या कहना है कि यथार्थवाद एक ऐसी व्यवस्था है जिसके अंदर जितने भी अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं हैं और जो राष्ट्रीय संस्थाएं हैं, जो राज्य स्तर पे हैं, यानी आपके देश के अंदर की संस्थाएं या देश के बाहर की संस्थाएं, ये सभी की सभी जो है वो राज्यों के अधीन रहती है, राज्यों के अधीन रहती हैं। यानी अगर राज्य आपका, आपका देश जो है वो अगर शक्तिशाली है तो वो क्या करता है कि वो इंटरनेशनली वो दूसरे, दूसरे संस्थाओं के थ्रू आपके ऊपर क्या करता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आप देता हूँ कि भाई अमेरिका है, अमेरिका आज पूरी दुनिया का सबसे ताकतवर देश है, तो अमेरिका दुनिया की और भी कई सारी ऐसी नॉन एक्ट्रेस यानी नॉन ऐसी, अ, राजनीतिक संस्थाएं हैं जिसके थ्रू, जिसके थ्रू वो क्या करता है, आपके देश की जो व्यवस्था है उसके अंदर हस्तक्षेप करता है। और इससे ध्यान रखना है, जो भी देश शक्तिशाली नहीं होता वो क्या होता है, वो कमज़ोर हो जाता है। वो कैसा हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है। इसीलिए हर एक देश को अपनी शक्ति को बढ़ाना चाहिए। यथार्थवाद इस बात पे भी बल देता है। ध्यान रखना है कि राज्य, राज्यों के अधीन होते हैं जितनी भी संस्थाएं होती है, या राष्ट्रीय स्तर की या अंतर्राष्ट्रीय स्तर की। इस तर्क के आधार पर सभी गैर अभिकर्ता, अब जैसे एम एन सीज होती है, ये गैर अभी राष्ट्रीय अभिकर्ता है, ये दूसरे देश की होती है, हमारे देश में काम करने के लिए, अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए आती है। जैसे आप देखेंगे एम एन सीज बहुत सारी है, इसके अंदर एम एन सी का मतलब अभी ऐसी अभिकर्ता जो आपके देश के अंडर की नहीं है। जैसे एमनेस्टी इंटरनेशनल है, वो मानवाधिकारों की रक्षा करती है, अंतर्राष्ट्रीय संस्था है, लेकिन आपके देश की नहीं है। ऐसे ही यूएन जो है, इसमें आपका देश शामिल है, ये उसमें आपके देश का इतना कंट्रोल नहीं है, परंतु ये सब क्या करते हैं कि ये आपके देश पर इनडायरेक्टली विकसित देश जो है इन संस्थाओं के थ्रू आपके देश में, आपके देश के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करती है, और आप, आपके आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करने की वजह से आज हमारा जो देश है वो कमज़ोर होता जा रहा है। तो आप लोगों को ये पॉइंट भी याद रखना है। ये एक शॉर्ट वे में था, ये एक इंट्रोडक्शन क्लास थी। मुझे ऐसा लगता है आप पहली बार यथार्थवाद को समझ रहे होंगे तो आपको ज़्यादा समझ नहीं आया होगा, बट I am sure आगे आने वाली जो वीडियोज़ होगी उन सभी पर आप लोगों को एक नंबर का रिस्पॉन्स मिलेगा, आप सभी को वो सारी वीडियोस समझ में आएंगी। और ये एक इंट्रोडक्शन है, चीज़ों को सिस्टमेटिकली आप लोगों के सिलेबस के हिसाब से हम शुरू करेंगे। तो अगर आप चाहते हैं हम आपके एग्जाम्स की इसी तरीके से तैयारी कराते रहें तो आप इस वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप लोगों ने हमारे टेलीग्राम ग्रुप्स को ज्वाइन नहीं किया है तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर आप लोगों के लिए, हमारे लिए कोई भी आप लोगों का कोई भी सुझाव है तो आप हमें Instagram पर या फिर कमेंट के माध्यम से शेयर कर सकते हैं। Instagram की आईडी का लिंक जो है आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। इसके अलावा आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।